हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं स्टडी जी के एजुकेशन। इस चैनल पे गवर्नमेंट जॉब की लेटेस्ट अपडेट मिलती है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि पल पल की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। देखिए यहाँ दोस्तों बता दें कि north eastern railway, north eastern railway में आपकी वैकेंसी आई है सात सौ, यहाँ पे पैंतालीस पोस्ट के लिए वैकेंसी आई है। तो चलिए इसके बारे में पूरी देख लेते हैं, इसमें क्या क्या है। पूरा यहाँ फॉर्म भराना स्टार्ट हो गया है और पूरा ये जो वैकेंसी है आपकी apprentice के लिए वैकेंसी है और इसको अप्लाई करने के लिए आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो होगा वो आपकी दसवीं और iti जो किए हैं इसको अप्लाई कर सकते हैं। और ये बहुत ही बढ़िया चांस है जो iti किए हुए हैं उनके लिए। देखिए अप्रेंटिसशिप करना बहुत ही ज़रूरी है जो iti कर चुके हैं उनके लिए, ठीक है। तो इस फॉर्म को भरना ना भूलें। और देखिए इसमें जो आपको जनरल और ओबीसी का इसमें जो आपका एग्ज़ाम फीस के लिए यहाँ पे सौ रुपया लगेगा और S T S C P S and female candidate कोई भी हो तो इसका एक भी रुपया नहीं लगेगा इस फॉर्म को भरने के लिए। और मिनिमम एज मैं बता दूँ यहाँ पे कि आप पंद्रह वर्ष रखा गया है मिनिमम एज और मैक्सिमम यहाँ पे चौबीस वर्ष रखा गया है और यहाँ पे आपके कैटेगरी के वाइज एज बढ़ भी सकते हैं। तो चलिए पूरी यहाँ से जानकारी हम देख लेते हैं। नोटिफिकेशन में जाएंगे, नोटिफिकेशन में जाके पूरा यहाँ से डिटेल्स क्या है और क्या-क्या इसमें करना है पूरी डिटेल्स हम देख लेते हैं। इसके बाद अप्लाई कैसे इस फॉर्म को करना है ये चीज़ हम पूरी आपको यहाँ से हम बताएंगे। दोस्तों यहाँ पे बता दें कि इसमें जो पोस्ट आपकी सात सौ पैंतालीस पोस्ट है ये iti सभी जितने भी ट्रेड iti में होते हैं सभी के लिए है। ये Gorakhpur रीजन के लिए है, यूपी Gorakhpur रीजन के लिए। यहाँ सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं, इंडिया के जितने भी स्टेट के लोग हैं सभी लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ देखिए मैं बता दूँ कि यहाँ पे कुछ यहाँ पे जो नोटिफिकेशन है इसका जो नोटिफिकेशन इसमें दिया गया है वो किसी वजह से डाउनलोड नहीं हो पा रहा है। तो चलिए अप्लाई कैसे करना है इसको हम देख लेते हैं, ठीक है। पूरा फॉर्म आपको कैसे अप्लाई करना है स्टेप बाय स्टेप इसको देख लेते हैं। देखिए अप्लाई में जाएंगे, यहाँ से अप्लाई में आप क्लिक करते हैं देखिए आपका यहाँ पे ओपन हो जाएगा। और देखिए यहाँ पे नीचे जाएंगे, यहाँ से देखिए पीडीएफ की लिंक आ रही है, यहाँ से भी हम पीडीएफ देखते हैं, डाउनलोड हो रहा है तो ठीक है, नहीं तो फिर हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे भी एरर शो कर रहा है, यहाँ से भी डाउनलोड नहीं हो पा रहा है। चलिए यहाँ से देख लेते हैं कैसे कैसे इसको स्टेप बाय स्टेप इसको भरना है। देखिए फॉर्म भरना है, फिर आपको देखिए आवेदन करने के बाद आपको स्टेप बाय स्टेप पेमेंट करना है, एप्लीकेशन फी इसमें आपको फिर सबमिट कर देना है। देखिए यहाँ पे पूरा इसमें दिया हुआ है।
कि कैसे कैसे आपको पूरा फॉर्म भरना है, सबमिट करना है। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कि यहाँ पे आपको जाके क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करना है, क्लिक करके और सारी चीज़ें आप यहाँ से अप्लाई करेंगे। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है आपको अप्लाई करने के लिए, ठीक है। और यहाँ जाके जैसे अप्लाई कर लेंगे तो आपको फॉर्म प्रिंट कर लेना है यहाँ से। दोस्तों इसमें चलिए देख लेते हैं कि अप्लाई, देखिए जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे, इस पर आप क्लिक करते ही देखिए ये ओपन हो गया और यहाँ से आप देखिए इसमें जाके अप्लाई कर सकते हैं। देखिए जैसे इसमें आएंगे आप ऊपर में देखिए अप्लाई करने के लिए ये पूरा आ गया। यहाँ से आपका नाम डाल देना है, पिताजी का नाम इसमें भर देना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, यहाँ पे सिलेक्शन कर लेना है लिंग, यहाँ पे जेंडर सिलेक्शन करना है, कम्युनिटीज़ किस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, आधार कार्ड इसमें डालना है। इसमें मैंडेटरी दिया हुआ है कि कोई ज़रूरी नहीं कि आधार कार्ड डालना ही डालना है, ठीक है। ईमेल आईडी इधर आपको डालना है, कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन मोबाइल नंबर यहाँ दिया हुआ है, ज़रूरी आपको डालना ही है। यदि आप यहाँ पर दिया हुआ भूतपूर्व सैनिक, क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं, यहाँ पे हाँ या ना में डालना है, अगर है तो हाँ में डालना है, नहीं है तो नहीं में डालना है। इसके हिसाब से यहाँ भी आपको चूज करना है कि क्या आप भूतपूर्व सैनिक अथवा सशस्त्र बल के पुत्र हैं या उसके कर्मचारी के पुत्र हैं, तो इसमें हैं तो आपको हाँ में डालना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए आपको डालना है कि क्या आप विकलांग हैं, हैं तो हाँ में डालिए, नहीं में है तो नहीं में डालना है, नो क्लिक करना है। जैसे देखिए आपको दिखा देते हैं यहाँ से ऑप्शन में यस है, हैं तो हाँ, नो में तो नहीं, ठीक है। और इससे देखिए यहाँ पे कितने परसेंट आप विकलांग हैं, इसमें यदि हैं तो इसमें परसेंटेज भरने के लिए आएगा, नहीं है तो नहीं आएगा, ठीक है। ऐसे डिसेबिलिटी के लिए यहाँ पे दिया हुआ है, आपको हाँ ना में क्लिक करना है। इधर देख लीजिए अपना पहचान डालना है, अगर कोई शरीर पे, हाथ पे, मुंह, नाक कहीं पे भी कोई पहचान है तो आपको डालना है। व्यक्तिगत पहचान चिन्ह, शरीर में कोई भी पहचान है जो दिखाई देता है ऊपर से, वही चीज़ में आपको डालना है। इसके बाद आपको देखिए यहाँ पे पिन कोड डालना है, आपका जो एड्रेस है इसका पिन कोड आप डालेंगे, पत्रचार का पिन कोड यहाँ डालना है। यहाँ पे दसवीं में आपका मार्क्स क्या है, किस बोर्ड से आप पास किए हैं, परसेंटेज यहाँ लिखना है, किस बोर्ड से किस इंस्टीट्यूट से पास है इसका नाम लिखना है। यहाँ पे iti देखिए iti किए हैं तो किस बोर्ड से किए हैं या किस इंस्टीट्यूट से किए हैं, कितना परसेंट मार्क्स आया है, ये चीज़ इसमें आपको भरना है। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रेफरेंस चूज करने के लिए दिया गया है कि आपको यहाँ पे ट्रेड चूज करना है। जैसे देखिए हम ट्रेड चूज करके आपको दिखाते हैं यहाँ से। यदि आप फिटर चूज करते हैं, कोई भी जो भी आपको जो भी आपका है वो यहाँ से चूज कर सकते हैं। जैसे देखिए फिटर दिया है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आपका फिटर दिया है, इलेक्ट्रीशियन दिया है, यहाँ पर दिया है आपका सभी पेंटर दिया है, यहाँ पे कारपेंटर दिया है, मशीनिस्ट दिया है, टर्नर दिया है, मैकेनिकल डीजल दिया है, यहाँ पे दिया है ट्रिमर, ठीक है। तो कोई भी आप चूज कर सकते हैं इसमें जो आपका है। जैसे हम यहाँ पे वेल्डर चूज कर रहे हैं, ठीक है। वेल्डर जैसे चूज करेंगे तो इसमें दिया है कि प्राथमिकता देना है आपको, पोस्ट का प्राथमिकता देना है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे पोस्ट आप चूज करेंगे, यहाँ बहुत सारी पोस्ट है, तो आप पोस्ट का प्राथमिकता, जहाँ मान लीजिए आपको कहाँ पे पोस्ट चाहिए, जैसे दिया हुआ है मैकेनिकल वर्कशॉप Gorakhpur, तो यहाँ आपको पहला देना है तो पहला आप चूज कर लेंगे ऊपर से। दूसरे में चूज करना है, मान लीजिए आपको डीजल चूज करना है गोंडा में, तो गोंडा में आप चूज कर लिए। ये प्रेफरेंस आपको यहाँ से चूज करना है कि किस में कौन सा पोस्ट आप चूज करते हैं, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। इसके बाद आपको अपना यहाँ पे एक फ़ोटो अपलोड करना है, ठीक है। जो फ़ोटो का साइज होगा वो 20 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और फ़ोटो जो होगा आपका 20 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और J P G J P G format में होना चाहिए या आपका जे पी ई जी में होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे साइन आपको चूज करके इसमें अपलोड करना है। साइन का भी वही है, 20 के बी से कम का होना चाहिए साइन, ठीक है। और इसके बाद आपको यहाँ कैप्चा जो ये दिखाई दे रहा है इसमें डाल के पूरा सबमिट फॉर्म कर देना है, ठीक है। सबमिट करने के लिए आपका सबमिट जैसे कर देंगे तो आपको एक पासवर्ड मिलेगा और एक यूज़र आईडी, एक पासवर्ड मिलेगा और यूज़र आईडी पासवर्ड आपको मिल जाएगा। उसके बाद एक लॉगिन करना आपको पेमेंट के लिए, जो पेमेंट आपका अगर जनरल ओबीसी में है तो आपका सौ रुपया पेमेंट लगेगा और किसी का पेमेंट इसमें नहीं लगेगा। तो चलिए वो भी देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है कि जैसे आप सबमिट कर देंगे तो आपका पेमेंट के लिए भी आपका यहाँ पे एक बन के आ जाएगा। तो आप पेमेंट देखिए एसबीआई ब्रांच से करना है, ठीक है। यहाँ पे चालान दिया हुआ है, आपको चालान वहाँ पे जनरेट करना है। चालान एसबीआई ब्रांच से करेंगे, चालान आपको बनवा के सौ रुपये का चालान लगेगा इसमें, ठीक है। चालान आप बना के डिपॉजिट करना है इसमें फ़ी। इसके बाद दिया है कि यहाँ से आप प्रिंट आउट कर सकते हैं फॉर्म, ठीक है। पेमेंट करने के बाद आपको यहाँ से प्रिंट आउट कर लेना है। जैसे यहाँ पे चलिए देखते हैं, ठीक है। ये खोलेंगे तो आपका एप्लीकेशन नंबर एक मिला होगा, रजिस्ट्रेशन नंबर इसमें डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है। उसके बाद ये कैप्चा आप डालेंगे, यहाँ से सर्च करेंगे, आपका प्रिंट आउट हो जाएगा। या यहाँ से एक और दिया है, और का ऑप्शन दिया है, यहाँ से अपना नाम डालेंगे, फादर नाम डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, कैप्चा ये डालना है यहाँ पे। इसके बाद सबमिट कर देंगे तो आपका ये पूरा खुल जाएगा और यहाँ से अपना प्रिंट कर लेंगे एप्लीकेशन फॉर्म, उसकी ज़रूरत होती है, आपकी काउंसलिंग होगी तब। तो ये पूरी जानकारी है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।
दोस्तों एक चीज़ मैं बता दूं यहाँ पे आपको कि देखिए यहाँ पेमेंट के लिए आपको कैसे करना है, क्योंकि उसमें ऑप्शन आएगा या नहीं आएगा तो आप घबरा जाएंगे। तो देखिए यहाँ से पेमेंट के लिए देखिए आपको देखिए दिया हुआ स्टेप बाय स्टेप इसमें समझाया भी गया है, प्रोसेस ऑफ फॉर पेमेंट, ठीक है। तो आपको देखिए क्या करना है, देखिए रीड करना है, एक्सेप्ट करना है आपको टर्म एंड कंडीशन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको चूज करना है उत्तर प्रदेश। उसके बाद स्टेट ऑफ, यहाँ पर स्टेट ऑफ कॉरपोरेट चूज करना है या इंस्टीट्यूट चूज करना है, ये चीज़ रहेगा, ठीक है। उसके बाद चूज करने के बाद यहाँ पर recruitment में जाएंगे, उसके बाद टाइप ऑफ कॉरपोरेट या इंस्टीट्यूट चूज करेंगे, ठीक है, गो में जाएंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर दिया हुआ है ए पी ओ, यहाँ पे R E C double T R R C N E railway, ठीक है, ये चूज करेंगे। उसके बाद recruitment नेम आपको डालना है उसमें, फिर सबमिट कर देंगे। जैसे सबमिट करेंगे तो यहाँ पर recruitment फ़ी के लिए आएगा, पेमेंट कैटेगरी आएगा, फिर सबमिट कर देंगे, कंफर्म करेंगे तो आपका यहाँ पे चालान जो है आपका यहाँ पे चालान डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो चालान को लेके अपना सारा चीज़ें करना है। तो ये दोस्तों वीडियो यहीं समाप्त करते हैं।